हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत झटपट बन जाने वाली बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई। इसे आप पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं, वो भी Bina gas jalaye. खाने में इतना टेस्टी और हेल्दी है कि इसे आप हर दिन बना के खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, किसी भी फेस्टिवल पर भाग दौड़ बहुत ज़्यादा रहती है, उस टाइम आप इस मिठाई को झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इस मिठाई को मैंने कैसे बनाया फटाफट रेसिपी देख लेते हैं।
इस मिठाई को बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने यहाँ ले लिया है मिश्री। तो ये धागे वाली मिश्री है, हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। अगर जो आप रेगुलर मीठा खाने के शौकीन हैं तो आप मिश्री से मिठाई बना के इस तरीके से खा सकते हैं। तो मिश्री को मैंने यहाँ क्रश कर लिया है और इसमें जो धागे हैं इसको बीन के हम निकाल देंगे। ये देखिए, इसमें एक बार और चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स धागे अगर जो आपको मिले तो आप निकाल दीजिएगा, क्योंकि मिश्री को हम पीस के लेंगे तो पीसेंगे जब तो धागा भी उसमें छोटे टुकड़ों में हो जाएगा, जिससे हमारे मुंह में जा सकता है और हेल्थ के लिए नुकसानदायक हो सकता है। तो मिश्री के धागे को अच्छे से निकालने के बाद मैंने इसे कप में ले लिया है और देख सकते हैं ये आधा कप से कम मिश्री है, यानी बहुत कम, वन फोर्थ कप हमने मिश्री का यूज किया है। तो इसे मिक्सर जार में डाल के और छः से सात काजू डाल देंगे और इसमें हरी इलायची चार मैंने डाल दिया है। इसको बिल्कुल फाइन पीस के तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने बिल्कुल इसको फाइन पीस के तैयार कर लिया है। तो फ्रेंड्स अलग से एक हम बॉल लेंगे और इसमें मिश्री को चम्मच से नाप के डालेंगे। तो मैंने यहाँ तीन चम्मच टोटल मिश्री का यूज किया है। ये दूसरा चम्मच और ये है तीसरा चम्मच। तीन चम्मच मिश्री पाउडर लेने के बाद अब इसमें दो चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट डाल देंगे और दो चम्मच यहाँ मैंने मिल्क पाउडर डाल दिया है। तो ये पहला चम्मच और ये दूसरा चम्मच मिल्क पाउडर। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे ताकि ये तीनों एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो जाएं। और फ्रेंड्स अब हम लेंगे बिल्कुल फ्रेश ताज़ी घर की मलाई। तो एक चम्मच भर के इसमें मलाई मैं डाल दूंगी और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे स्पून की हेल्प से। तो अब हम इसे क्या करेंगे, हाथों से मिक्स करेंगे। तो स्पून को साफ़ कर लेते हैं और स्पून को साफ़ करने के बाद फ्रेंड्स इसको हाथों से मिक्स करेंगे। अभी इसमें दूध या मलाई कुछ भी नहीं डालेंगे, बस एक चम्मच मलाई के साथ इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि चीनी या मिश्री जब भी आप पीस के लेते हैं और उसमें थोड़ा सा भी लिक्विड जाता है तो वो चीनी या मिश्री पानी रिलीज करने लगती है। तो इस तरह से एक चम्मच मलाई से ये बहुत ही बढ़िया डो बन के तैयार हो गया। अब हमने इसे साइड में रख दिया और यहाँ ले लिया फ्रेंड्स बिस्किट। तो बिस्किट आप कोई सा भी ले सकते हैं।
मैंने यहाँ पार्ले बिस्किट ले लिया है और एक पैकेट सिर्फ बिस्किट का यूज करेंगे। आपको जितना बनाना है उस हिसाब से बिस्किट कम या ज़्यादा ले सकते हैं। तो ये दस वाला जो बिस्किट होता है वही मैंने लिया है एक पैकेट। अब हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेते हैं। आप कोई सा बिस्किट ले सकते हैं जो क्रीम वाला नहीं हो, उस बिस्किट का यूज कर सकते हैं इस रेसिपी के लिए। तो मैंने अब उसी जार को ले लिया है जिस जार में मिश्री को और काजू और इलायची को पीस के लिया था, उसमें एक चम्मच अभी मिश्री का पाउडर और बचा हुआ है। तो फ्रेंड्स इसी में बिस्किट के टुकड़े डाल के हम इसे बिल्कुल फाइन पीस के तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, तो आप चाहें तो इसे इसी तरीके से यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा इसका कलर डार्क करने के लिए मैंने एक पिंच, सिर्फ एक पिंच इसमें ऑरेंज फूड कलर ऐड कर दिया है। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, आप इसके बिना भी बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा मैंने इसमें फूड कलर डाल के एक बार मिक्सर को और चला लिया था और इसे अब अलग बॉल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। और देख सकते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल ये फाइन पाउडर पीस के तैयार हुआ है। अगर जो आपको लगे कि इसमें चंक्स है तो आप बिस्किट के पाउडर को छान सकते हैं। अब हम इसमें दो चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट और एक चम्मच मिल्क पाउडर डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो स्पून की हेल्प से इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें दूध डालेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने जो मलाई का थोड़ा सा नीचे वाला हिस्सा बचा था वो मैंने इसमें डाल दिया है। स्पून से इसको मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा। स्पून को साफ़ करने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए इसका डो बना के तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप चाहें तो यहाँ पानी से भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ दूध से इसका डो बना के तैयार किया। तो थोड़ा थोड़ा दूध डाल के इसका सॉफ्ट सा डो बना के तैयार कर लेंगे इस तरीके से। तो अभी ये हाथों में थोड़ा सा चिपक रहा है, कोई दिक्कत नहीं, डो हमारा परफेक्ट बन गया। हाथों को साफ़ कर लेते हैं। और फ्रेंड्स साफ़ करने के बाद, यानी हाथ को साफ़ करने के बाद मैंने छोटा सा यहाँ एक पॉलीथीन ले लिया है। आप इसे चाहें तो नॉर्मल हाथ पे भी मतलब बना सकते हैं इस तरीके से मिठाई। जैसे हम पराठा के लिए फीलिंग मतलब जब आलू का पराठा या कोई फीलिंग वाला पराठा बनाते हैं, थोड़ा सा कटोरी नुमा बना के हम उसमें फीलिंग फील करते हैं, उस तरीके से भी इसे बना सकते हैं। लेकिन मैंने यहाँ एक पॉलीथीन पर रख के दूसरे पॉलीथीन से ढक के इसको कटोरी से इस तरीके से फ्लैट कर लिया है। और इसे अब हाथों पर हम लेंगे और इसके बीच में जो हमने ये वाला डो, वाइट वाला डो बना के रखा था, इसके बीच में एक छोटा सा बॉल बना के रखेंगे और इसे ऐसे गोल कर लेंगे। तो अब इसे हाथों से हल्का हल्का हम शेप दे देंगे और पॉलीथीन से निकाल के फ्रेंड्स हाथों पे इसको रख के अच्छे से मतलब गोल गोल घुमाते हुए इसको गोल कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से पॉलीथीन में गोल नहीं हुआ है। तो अब इस तरीके से हाथों पे हम गोल गोल करके हल्का सा फ्लैट कर लेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स बहुत ही लाजवाब ये हमारा बिस्किट का peda बनके तैयार हो गया है। तो अब हम इसे प्लेट में सर्व कर लेते हैं, यानी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही लाजवाब, बहुत कम टाइम में ये हमारी मिठाई बन जाती है। रक्षाबंधन पर वैसे बहुत काम रहता है और इस तरीके की healthy mithaai आप फटाफट पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने इसको थोड़ा सा चांदी वर्क से डेकोरेट कर लिया है। आप चाहें तो इस पर ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं या नॉर्मल ऐसे ही खा सकते हैं, अपने फ्रेंड्स फैमिली में इसको खिला सकते हैं। मैं यहाँ काट के दिखाती हूँ फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया ये मिठाई बन के तैयार होता है, बहुत झटपट बनने वाली ये मिठाई है। तो मिठाई की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। पसंद आई हो तो फ्रेंड्स फैमिली में इसे ज़रूर शेयर करिएगा ताकि इस रक्षाबंधन इस हेल्दी और टेस्टी मिठाई को बना के खा सकें और अपने फ्रेंड्स फैमिली में खिला सकें। तो फ्रेंड्स, अगर जो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं ऐसे ही लेटेस्ट यूनिक रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री हरि।